हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11 Master. तो अभी हम बात करने वाले हैं C S C T20 challenge में होने वाले आज के मुकाबले की। आज का पहला मुकाबला DP World Lions और डॉल्फिन के बीच में होने वाला है। दोनों ही टीम्स चार चार मुकाबले खेल कर आई हैं। लायंस का एक मुकाबला रद्द हो गया था पिछला वाला, और डॉल्फिन की अगर आप बात करो चार में से दो मुकाबले जीत कर आए हैं, दो मुकाबले अपने हार कर आए हैं। सेवनटीन्थ मुकाबला है टूर्नामेंट का, छब्बीस तारीख मतलब आज के दिन आपको ये मैच छः बजे लाइव देखने को मिलेगा इंडियन टाइमिंग के हिसाब से। सीनस पार्क पॉचफील्ड साउथ अफ्रीका में आपको ये मैच लाइव देखने को मिलेगा। और अभी यहाँ पर हम डिस्कस कर लेंगे LIO versus DOL dream11 team के बारे में। pitch report neutral पिच है, पेसर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रही है। अब पिछला एक मुकाबला अगर आपने देखा होगा डॉल्फिन का जो रहा था, भैया सामने वाली टीम को 86 पर ऑल आउट कर दिया था। इतनी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी पिछले वाले मुकाबले की ही मैं बात कर रहा हूँ डॉल्फिन की। वेदर रिपोर्ट थोड़े बहुत चांसेस हैं रेन के, हो सकता है कि आपको रेन देखने को मिले, बट इतना ध्यान रखना कि आ, छोटा मैच तो आपको देखने को मिल ही जाएगा, मतलब या तो बारह ओवर्स यानी तो चौदह ओवर्स का मुकाबला हो सकता है कि एक पारी के बीस ओवर्स कंप्लीट हों, दूसरी पारी के आपको कम ओवर्स देखने को मिले। अब अगर आप हेड टू हेड की बात करोगे, अट्ठाईस टोटल मुकाबले दोनों टीम्स एक दूसरे के खिलाफ खेल चुकी है। दस डॉल्फिन जीती है, चौदह यहाँ पर लायंस जीती है। इस ग्राउंड के ऊपर चार मुकाबले हुए हैं, दो मुकाबले लायंस जीती है। इस पाँच मुकाबलों की अगर आप बात करो, पिछले जो पाँच मुकाबले हुए हैं, डॉल्फिन एक मुकाबला जीती है और बचे हुए चार मुकाबले लायंस जीती है। और इतना ध्यान रखना, जो पिछला वाला मुकाबला हुआ था वो दो हज़ार बाईस में ही हुआ था फरवरी में, और वो वाला मुकाबला भी लायंस जीते थे। और वो वाला मुकाबला हुआ दूसरे पिच के ऊपर था, बट वहाँ पर रन्स बहुत ज़्यादा बढ़िया बने थे, डेढ़ सौ के करीब रन्स दोनों टीम्स ने बनाए थे। लायंस की अगर आप बात करो, अपना एक मुकाबला जीत कर आए हैं, एक मुकाबला रद्द हुआ है, लगातार स्टार्टिंग के दो मुकाबले अपने हार कर आए थे। Ryan Rickelton left hand batsman, selection बहुत ज़्यादा है इस प्लेयर की। हेड टू हेड पाँच मुकाबले खेले हैं इस टीम के खिलाफ, तेरह की एवरेज रही है। इस ग्राउंड के ऊपर नौ मैचेस खेल रखे हैं, एक सौ नब्बे रन्स, और यहाँ पर एवरेज देखो सत्ताईस। ये चार मुकाबले मिलाकर ना ये एवरेज सत्ताईस की हो गई है, नहीं तो पहले इसकी एवरेज सैंतीस की थी इस पिच के ऊपर, बहुत ज़्यादा कम हो गई है एवरेज, सीधा सीधा दस रन की एवरेज कम हो गई है। और इतना ध्यान रखना कि अभी के लिए इतना ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर भी नहीं रहा है। Cameron Delport left hand batsman, right arm medium fast bowler आपके लिए। इस ग्राउंड के ऊपर पाँच मुकाबले थर्टी फाइव रन, ओवर तीन और विकेट दो। और ये जो तीन ओवर करवाए हैं वो स्टार्टिंग के दो मुकाबले में करवाए थे। अब कैमरन डेलपॉट पिछले मुकाबले में इसने ओवर तो नहीं करवाए, बट इतना ध्यान रखना कि आपको ओवर करवा कर देकर जा सकता है अगर टीम कहीं पर फंसेगी। रन्स कर कर देकर जाएगा, स्टार्टिंग में ओपन कर कर देकर जा रहा है, इसीलिए मैंने अभी के लिए इस टीम इस प्लेयर को अपनी टीम में पिक कर रखा है। आप क्या कर सकते हो, आप कैमरन डेलपॉट को ड्रॉप कर कर मिचेल वैन बुरेन, जिसकी सिलेक्शन अभी के लिए सत्तर के करीब परसेंट है, left right hand batsman, right arm leg break bowler आपके लिए। हेड टू हेड इस टीम के खिलाफ एक मुकाबला जो खेला वहाँ पर छः रन की पारी खेल रखी है। और उसके बाद अगर आप देखो इस ग्राउंड के ऊपर चार मुकाबले fifty eight run, average twenty nine के, इसकी एवरेज आपको ज़्यादा बढ़िया लगेगी एज कंपेयर टू अगर आप देखो रियान रिकल्टन। फिर उसके Dominic Henriques left hand batsman, right arm off break bowler, इस ग्राउंड के ऊपर तीन मुकाबले सेवेंटी वन रन। अभी के लिए अगर आप पिछले चार मुकाबले इस ग्राउंड के ऊपर इसके देखोगे तो ज़्यादा कुछ खास परफॉर्मेंस रही नहीं है।
इस टीम के खिलाफ भी 24 की एवरेज है, ट्राई कर सकते हो इस प्लेयर को अपनी ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में नहीं। फिर उसके बाद वियान मल्डर की अगर आप बात करो, outstanding player, captaincy vice captaincy दे सकते हो इस प्लेयर को। हेड टू हेड पाँच मैचेस ओवर दस विकेट चार, इस ग्राउंड के ऊपर पाँच मैचेस 57 रन ओवर ग्यारह और विकेट तीन। अब अगर आप देखोगे तो पिछले पाँच मुकाब चार मुकाबलों में विकेट्स आपको लेकर देकर गए पहले और चौथे मुकाबले में, रन आपको हर एक मुकाबले में कर कर देकर गए। पिछले मुकाबले में बैटिंग नहीं आई क्योंकि आ, सिर्फ और सिर्फ इन प्लेयर्स की बॉलिंग ही आई थी, लायंस की टीम की सिर्फ और सिर्फ बॉलिंग आई थी। मोहम्मद मुनाक की अगर आप बात करो, ये प्लेयर चार ओवर करवा चुका है अभी तक इस पिच के ऊपर, एक भी विकेट नहीं चटकाई और चार रन करे हैं। पिछले वाले मुकाबले में ना बैटिंग आई ना बॉलिंग आई। फिर उसके बाद इवान जॉन्स की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm off break bowler, इस ग्राउंड के ऊपर चार मैचेस सत्तर run, average thirty five, strike rate one twenty nine, over बारह विकेट पाँच। एक बहुत बढ़िया प्लेयर जो कंसिस्टेंसी से विकेट्स लाकर देकर जा रहा है आपको इस पिच के ऊपर और बैटिंग सेक्शन में मिल रहा है। इतना ध्यान रखना, अगर बैटिंग भी आएगी तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया रन कर कर देकर जा रहा है और सामने वाली टीम बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्म कर रही है। बॉलिंग सेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर हो सकता है कि इवान जॉन्स तक की बैटिंग आज आपको देखने को मिले। उसके बाद अगर आप सिबोतो की बात करोगे, left hand batsman, right arm medium fast bowler, head to head सोलह मैचेस ओवर 49 विकेट दे रहा है इस ग्राउंड के ऊपर, दस मैचेस ओवर बत्तीस विकेट दस। अब अगर आप देखो डेथ में आकर आपको बॉलिंग करवा कर देकर जा रहा है, लगातार डेथ में आकर बॉलिंग करवा कर देकर जा रहा है, पर प्रॉब्लम क्या है कि कंसिस्टेंसी से विकेट्स नहीं लेकर देकर जा रहा है। दो मुकाबलों में विकेट लेकर देकर गया, दो में नहीं लेकर देकर गया है, और दो मुकाबलों में जिसमें नहीं लेकर देकर गया है वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दो दो ओवर करवाए हैं। जहाँ पर चार ओवर अपने कंप्लीट करवाए हैं वहाँ पर आपको विकेट लाकर देकर जा रहा है। फिर उसका तलादी की अगर आप बात करो, चार ओवर इसने भी कंप्लीट करवाए पिछले मुकाबले में, एक विकेट चटकाई है, और वही इसके साथ भी वही है भैया, अपने चार ओवर या तीन ओवर कंप्लीट करवा रहा है तो विकेट आपको लाकर देकर जा रहा है। लूतो सिपला की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm fast bowler, इस ग्राउंड के ऊपर चार मैचेस ओवर दस विकेट छः, और अगर आप देखोगे दो ओवर पिछले मुकाबले में करवाए एक विकेट, एक ओवर करवाए फिर एक विकेट, चार ओवर करवाए दो विकेट और तीन ओवर करवाए दो विकेट। तो लूथो सिपला एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है जिसकी सिलेक्शन अभी के लिए ठीक ठाक है, मतलब आप ना कम बोलोगे ना ज़्यादा बोलोगे। फिर उसका तिलतो की अगर आप बात करो, ये आपके लिए गेम चेंजर प्लेयर होने वाला है, इतना ध्यान रखना। ग्रैंड लीग में अपनी आप इस प्लेयर को पिक कर सकते हो। अभी के लिए स्पिनर्स इस पिच के ऊपर इतना ज़्यादा इंपैक्टफुल नहीं है, फास्ट बॉलर्स बहुत ज़्यादा इंपैक्टफुल है, बट स्टिल आपको मपाका हर एक मुकाबले में विकेट लाकर देकर जा रहा है। डॉल्फिन की अगर आप बात करो, दो मुकाबले जीत कर आए हैं, दो मुकाबले अपने हार कर आए हैं। और अगर आप देखो जो हार कर आए हैं ना मुकाबले, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 130, 130 के करीब रन करे हैं। जो जीते हैं वो बहुत आउटस्टैंडिंग तरीके से जीते हैं। ग्रांट बहुत बढ़िया फॉर्म में है, राइट हैंड बैट्समैन, तीन हाफ सेंचुरीज मार चुका है ये प्लेयर चार में से। और अगर आप देखो तो इसे आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आराम से दे सकते हो। एक ही मुकाबले में फ्लॉप रहा है, वहाँ पर नौ पर आउट हुआ था। उसके बाद पिछले मुकाबले की बात करो 91 रन, और हेड टू हेड की बात करोगे तो दो matches 54 run, average 27। Keegan Petersen right hand batsman, left arm bowler, आपके लिए पांच मैचेस खेले इस टीम के खिलाफ, 45 की एवरेज, क्योंकि दो ही मुकाबलों में इसकी बैटिंग आई थी। इस ग्राउंड के ऊपर की अगर आप बात करोगे पांच मैचेस 52 रन, एवरेज 17। पिछले मुकाबले में इतनी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं है, पिक करना ड्रॉप करना आपके ऊपर है। ग्रैंड लीग में एक बार को आप ट्राई कर सकते हो। J J Smuts right hand batsman, left arm orthodox bowler, तेईस मैचेस इस टीम के खिलाफ, तेईस की एवरेज के साथ चार सौ नब्बे run, strike rate one twenty four, over sixty four, wicket बीस। इस ग्राउंड के ऊपर छह मैचेस एक सौ सत्रह रन, ओवर नौ विकेट दो। उसके बाद अगर आप देखोगे रिसेंटली चौदह रन के साथ एक भी विकेट नहीं, बाईस रन के साथ एक विकेट, जीरो रन, नौ रन के साथ एक विकेट। फिर उसके बाद डिट hole left hand batsman, right arm off break bowler, दस मैचेस खेल रखे हैं, वन ट्वेंटी फोर रन। और अगर आप पिछले दो मुकाबलों की बात करोगे, बाईस रन और दस रन हेड टू हेड इस टीम के खिलाफ मुकाबला नहीं खेला, इस ग्राउंड के ऊपर यही दो मुकाबले खेले हैं। Kayo Zondo right hand batsman, right arm off break bowler, इस ग्राउंड के ऊपर आठ matches, one sixty two run, average twenty three. Kayo Zondo को आप ट्राई कर सकते हो, कंसिस्टेंट तो नहीं है बट एक मुकाबला चल रहा है, एक नहीं चल रहा है, एक चल रहा है, एक नहीं चल रहा है, ऐसा कुछ आपको कंसिस्टेंसी मतलब ऐसा कुछ आपको देखने को मिल रहा है। हेड टू हेड अट्ठारह मैचेस, दो सौ बीस रन कर रखे हैं, ओवर दो विकेट जीरो। उसके बाद अगर आप देखो जे, जेसन स्मिथ आपके पास है, right hand batsman, right arm medium fast bowler, head to head चार मैचेस नब्बे रन, ओवर पाँच विकेट तीन, इस ग्राउंड के ऊपर छह matches one fifty eight run, average thirty nine, over एक विकेट जीरो। फॉर्म बहुत बढ़िया है, मेरे हिसाब से ये प्लेयर आपकी टीम में होना चाहिए, अभी के लिए इसकी सिलेक्शन कम है। फिर उसके बाद एंडल की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm fast bowler, एक मुकाबले में विकेट लाकर देकर गया, दो विकेट, और उसके अलावा कहीं पर भी विकेट नहीं लेकर देकर गया। फिर उसके बाद Ethan Bosch, right hand batsman, right arm fast bowler, इस प्लेयर को ड्रॉप नहीं कर सकते क्योंकि हर एक मुकाबले में विकेट लाकर देकर गया। जब बैटिंग आ रही है तो कुछ रन भी कर कर देकर जा रहा है, जीरो पर आउट नहीं हुआ है। फिर उसके बाद अगर आप देखो सुब्रैन आपके पास है, right hand batsman, right arm off break bowler, तेरह मैचेस हेड टू हेड खेल रखे हैं, सिक्सटी एट रन, ओवर इकतालीस, विकेट ग्यारह। स्टार्टिंग और डेथ में आकर बॉलिंग करवाई है पहले मुकाबले में, और उसके अलावा मिडल में आकर बॉलिंग करवाई है, और जब भी मिडल में आकर बॉलिंग करवाई है विकेट लाकर देकर गया है, इसीलिए इस प्लेयर की सिलेक्शन ज़्यादा होनी चाहिए थी। ड्रैन की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm fast bowler, पिछले दो मुकाबलों में स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवाई, इतनी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं है, बट इस टीम के खिलाफ चार विकेट चटका रखे हैं चार मुकाबलों में। Baartman right hand batsman, right arm medium fast bowler, पिछले मुकाबले में सिर्फ और सिर्फ दो पॉइंट दो ओवर्स करवाए, पांच विकेट चटकाई, एक मुकाबले में तीन विकेट हॉल, एक मुकाबले में एक विकेट। एक कंसिस्टेंट प्लेयर ग्रैंड लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आप दे सकते हो। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन से ही आपको telegram पर जुड़ना है। अब अगर आप देखो आपके पास यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में दो प्लेयर्स हैं। रियान रिकल्टन की सिलेक्शन क्यों है ज़्यादा, क्योंकि आपको विकेट कीपिंग भी कर कर देकर जा रहा है कभी कभार, हर बार नहीं कभी कभार। और यहाँ पर दो मुकाबलों में कुछ कैचेस करे हैं, इस वजह से आपको ड्रीम टीम में आता हुआ दिखा है। हो सकता है यहाँ पर ग्रांट ही ड्रीम टीम में आएगा, मोस्ट प्रोबेबली ग्रांट ही ड्रीम टीम में आने वाला है, और अगर बैट्समैन परफॉर्म नहीं करते हैं तब आपको रियान रिकल्टन ड्रीम टीम में आता हुआ दिख सक दिख जाएगा। बैटिंग सेक्शन में कैमरन डेलपॉट, इसकी जगह जैसे मैंने आपको बताया एम बैन वुरेन को आप पिक कर सकते हो अगर आप करना चाहते हो, अगर आप इतना रिस्क लेकर जाना चाहते हो तो। ई जॉन्स आपके पास है, और तीसरा प्लेयर जे स्मिथ, जिसकी सिलेक्शन सिर्फ और सिर्फ पच्चीस परसेंट है, मेरे हिसाब से ज़्यादा होनी चाहिए थी। उसके बाद अगर आप देखो ऑलराउंडिंग सेक्शन में अभी के लिए मैंने जे जे स्मट को रखा है, डब्ल्यू मल्डर, क्योंकि दोनों ही प्लेयर्स बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं। आप जे जे स्मट की जगह एक्स्ट्रा बॉलर पिक करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, और एक्स्ट्रा बॉलर मेरे हिसाब से कौन होना चाहिए, वो होना चाहिए बोकाको, क्योंकि हर एक मुकाबले में आपको विकेट लाकर देकर गया है। इसके बाद अगर आप देखो लूथो सिप्ला, फिर उसके बाद यहाँ पर ई बॉश, एम सिबोतो, जिसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है। फिर उसके बाद अगर आप देखो ओ बार्टमैन और यहाँ पर पी सुब्रमण्यम, जिसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है। तो दो ऐसे बॉलर जिनकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है वो मैंने पिक कर रखे हैं। बॉलिंग के लिए बहुत बढ़िया पिच है, आप एक टीम बनाना सिर्फ और सिर्फ बैट्समैन फेवरेबल, क्योंकि वहां पर हो सकता है कि आपको बैट्समैन चलते हुए दिखें और आप एक्स्ट्रा बैट्समैन लेकर जाओगे तो वो वाली टीम आपके लिए ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जा सकती है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अभी के लिए मैंने ई जॉन्स को कैप्टनसी दे रखी है, वाइस कैप्टनसी मैंने ई बॉश को दे रखी है। आप यहाँ पर डब्ल्यू मल्डर का ऑप्शन आपके पास एक बहुत आउटस्टैंडिंग ऑप्शन है, ग्रांट का एक बहुत आउटस्टैंडिंग ऑप्शन रहेगा।
जो आपको कंसिस्टेंसी से परफॉर्म कर कर देकर जा रहा है। एक कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आप क्या कर सकते हो, जी रॉफलसन को कैप्टनसी दो, वाइस कैप्टनसी जॉन्स को दो। एक आप ऑप्शन आपके पास ये रहेगा, एक ऑप्शन आपका डब्ल्यू मल्डर का रहेगा। तीन चार ऑप्शन आप ट्राई कर सकते हो। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर।